आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि delhi police के एक पर्सनल को कितनी Salary मिलती है एक मंथ में। ठीक है, मंथली Salary आती है, वो Salary कितनी मिलती है, किस हिसाब से मिलती है, उसके लिए उसको किस तरह के कार्य करने पड़ते हैं। यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर आपको एक हेड कांस्टेबल की Salary के बारे में आपको बताऊंगा मैं। वैसे तो delhi police अनेक तरह के काम करती है, जैसे पुलिस कंट्रोल रूम में अलग तरह का काम है, फील्ड में अलग तरह का काम है, ठीक है, वायरलेस का, पीसीआर का, और बहुत सारे काम हैं। ये delhi police की वायरलेस की बस है जो काफ़ी महंगी है, चार करोड़ के आसपास की है। ये लेडीज़ वो हैं जिन्होंने मिसिंग बच्चों को खोजा था एक महीने के अंदर सबसे ज़्यादा, सीमा ढाका जी। इस प्रकार से आप भी अपने कैरियर को delhi police के अंदर बना सकते हैं। ये फोर्स है जो भीड़ वगैरह इकट्ठी होती है, गैदरिंग कहीं पर हो जाती है तो उसको कंट्रोल करने के लिए फोर्स बनाई जाती है। तो इस प्रकार से delhi police में एक वास्तव में बहुत अच्छी जॉब है। अलग-अलग आपको यहाँ पर एक्सपीरियंस लेने को मिल जाते हैं। तो सबसे बड़ा सवाल ये रहता है बच्चों का कि सर इसमें Salary कितनी मिलती है, क्या-क्या हमें सुविधाएं मिलती हैं। तो कुछ बच्चे पूछते हैं कि सर क्या बस में, आ, बस में अलाउड होता है? तो यहाँ पर जो डीटीसी की जो बसें हैं उनके अंदर हम free of cost as a staff चल सकते हैं। इसके लिए क्या प्रावधान है मुझे पक्का पता नहीं है, लेकिन रेलवे के अंदर ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि कोई सरकारी कर्मचारी जो delhi police में है वो फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेवल कर सके। वैसे कुल मिला के अच्छी जॉब है। आज के दिन हर कोई जॉब पाने की कोशिश करता है ताकि एक समाज में उसकी अच्छी प्रतिष्ठा बने। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि कितनी Salary मिलती है विद प्रूफ, और आपको समझाऊंगा कि ये किस हिसाब से बढ़ती है और कौन-कौन से अलाउंस इसमें आपको मिलते हैं, मंथली, ईयरली, वर्दी कितनी होती है, ये सारे हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने एक Salary स्लिप ली है जो कि कम्युनिकेशन यूनिट से है। Salary स्लिप है ये अप्रैल 2021 की लेटेस्ट Salary स्लिप है। इसके अंदर बाकी डिटेल को मैंने मिटा दिया है। यहाँ पर जो एम्प्लॉई है उसका नाम होता है, यहाँ पर उसका डेजिग्नेशन, यहाँ पर उसका पीआईएस नंबर, ठीक है, बेल्ट नंबर, mobile number, PAN number और पे लेवल। पे लेवल मतलब आप कौन से लेवल की जो पे है वो ले ले रहे हैं। अलग अलग लेवल होते हैं पे के लिए। यहाँ पर लेवल फोर की पे दिखाई गई है, यानी जो आपकी बेसिक पे है वो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ तक होगी, ठीक है। उसके बाद GPF number, belt number, date of birth, father name, Aadhaar number, ये जो फॉर्मेट है ये Salary स्लिप का हमारा रहता है। इसके नीचे यहाँ पर ड्यू दिए होते हैं जो हमें मिलते हैं, ठीक है। तो हमारी बेसिक पे है इकतीस हज़ार चार सौ रुपये। बेसिक पे लेवल जो पे होती है उसके बीच में एग्जिस्ट करती है और इसमें लगभग सालाना तीन प्रतिशत की वृद्धि होती है, ठीक है। और ये वृद्धि साल में सिर्फ एक बार होती है और एक बार होती है, साथ ही या तो एक जनवरी को होगी या एक जुलाई को होगी, ठीक है। या तो जनवरी में वृद्धि होगी या जुलाई में वृद्धि होगी, सिर्फ एक बार होगी। और कितनी होगी? अप्रोक्सीमेटली तीन परसेंट इसमें वृद्धि होगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो एम्प्लॉई है उसकी जो बेसिक पे है वो है इकतीस हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। उसके बाद है डी ए यानी डियरनेस अलाउंस। अगर आप अखबार वगैरह पढ़ते हो तो देखते होगे कि गवर्नमेंट जो है वो डीए डिक्लेयर करती है, यानी महंगाई भत्ता। डियरनेस अलाउंस मतलब महंगाई भत्ता, ये साल में दो बार अनाउंस किया जाता है, लगभग चार पाँच परसेंट के आसपास होता है ये हर बार। और अभी जो है वो सत्रह परसेंट पे रुका हुआ है कोविड के कारण, उसके बाद बढ़ाया नहीं गया है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय का। तो जो ये बेसिक पे है उसका सत्रह परसेंट है और ये बढ़ता चला जाता है जैसे जैसे महंगाई बढ़ती है उसके हिसाब से। उसी प्रकार से H R A, H R A है हाउस रेंट अलाउंस, ये होता है चौबीस परसेंट बेसिक पे का। किसका? बेसिक पे का चौबीस परसेंट होता है ये। अगर आप निकाल के देखोगे तो इकतीस हज़ार चार सौ का चौबीस परसेंट लगभग सात हज़ार पाँच सौ छत्तीस रुपये ही बनेगा, ठीक है। उसके बाद आता है आपका ट्रांस ट्रांसपोर्ट अलाउंस बयालीस सौ बारह रुपये। ये आपको एक जगह से यानी आपकी ड्यूटी की जगह से आपके घर जाने के लिए ये भत्ता आपको मिलता है, ठीक है। और ये सभी के लिए फिक्स होता है। जो लोअर रैंक के अधिकारी हैं उनके लिए साइकिल अलाउंस होता है, वो होता है एक सौ अस्सी रुपये। अपर रैंक के हैं उनको फिर साइकिल अलाउंस न मिलके कन्वेंस अलाउंस मिलता है, जो कि साढ़े चार सौ या फिर इससे ऊपर हो सकता है। इसके बाद आता है राशन मनी। राशन मनी आपका पर डे के हिसाब से मिलता है, ठीक है, पर डे के हिसाब से मिलता है और ये सभी एम्प्लॉय का एक जैसा रहता है।
तो यहाँ पर आप अगर इसको तीस से भाग करोगे, क्योंकि ये अप्रैल के मंथ की सैलरी स्लिप है और अप्रैल में तीस दिन होते हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि एक दिन के आपको कितनी राशन मनी मिलती है। ये एक सौ बीस रुपये के आसपास होती है। तो ये सारे अलाउंसेज आपको मिलते हैं और इसमें कैसे बढ़ोतरी होती है ये मैंने आपको समझा दिया। तो ये सारे अलाउंस मिला के आपके टोटल कितने बनते हैं, यहाँ पर बावन हज़ार एक सौ पचासी रुपये बन रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो डिडक्शन होती है वो किस हिसाब से होती हैं, यहाँ पर एन पी एस दिखाया गया है, यानी न्यू पेंशन स्कीम जो है उसके अंतर्गत एम्प्लॉय के छत्तीस सौ चौहत्तर रुपये काटे गए हैं। इसके साथ जितने रुपये काटे जाते हैं, ये जो एन पी एस कटता है आपका, ये बेसिक प्लस डी ए, इन दोनों को मिला के इसका दस परसेंट होता है, ठीक है। ये दस परसेंट और इसका पंद्रह परसेंट गवर्नमेंट देती है, यानी लगभग जो आपने छत्तीस सौ चौहत्तर रुपये आपके कटे हैं उसका पंद्रह परसेंट गवर्नमेंट मिला देती है, यानी इसके यानी डेढ़ गुना, और वो दोनों मिला के आपके एन पी एस अकाउंट में सेव हो जाते हैं, जो आपका बाद में पेंशन पर्पज़ के लिए आपके जमा होते हैं। पुराने जो एम्प्लॉय थे उनके पास जी पी एफ था गवर्नमेंट की तरफ से, यानी गवर्नमेंट प्रोविडेंट फंड, वो उसमें जितने चाहे पैसे जमा करा सकते थे, लेकिन एन पी एस में आप जितने चाहे पैसे जमा नहीं करवा सकते। इसके अंदर फिक्स कटते हैं, यानी बेसिक प्लस डी ए का दस परसेंट कटता है और बेसिक प्लस डी ए का पंद्रह परसेंट गवर्नमेंट अपनी तरफ से जमा करवाती है, ठीक है। इसके बाद आता है सी जी ई जी I S, ये आपके हेल्थ, हेल्थ से संबंधित जो कि एम्प्लॉय को जो सर्विसेज मिलती हैं उनके लिए यहाँ पर ये पैसे काटे जाते हैं। जो सी जी एच एस फैसिलिटी मिलती है, सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ सर्विसेज, उसके लिए ये डिडक्शन किया जाता है। तो फिर इसका नीचे यहाँ पर इन दोनों डिडक्शन का टोटल कर रखा है। उसी प्रकार से जो बाकी डिडक्शन है वो है डी पी डब्ल्यू एस, यानी delhi police वेलफेयर सोसाइटी। तो delhi Police ने एक सोसाइटी बना रखी है जो कि वेलफेयर करती है और उस वेलफेयर के लिए दो सौ रुपये यहाँ पर काटे गए हैं, ठीक है। यहाँ पर दस रुपये रिकर्सन क्लब के काटे गए हैं और मार्टेयर फंड के दस रुपये काटे गए हैं। टोटल दो सौ बीस रुपये का यहाँ पर क्या किया गया है, डिडक्शन किया गया है और सैंतीस सौ चार रुपये का यहाँ किया गया है। इन दोनों को मिला के इसमें से घटाने पर जो हमें लास्ट में यहाँ पर मिलता है वो है अड़तालीस हज़ार दो सौ इकसठ रुपये, यानी एम्प्लॉय की जो बैंक अकाउंट है उसके अंदर अड़तालीस हज़ार दो सौ इकसठ रुपये यहाँ पर जमा हुए होंगे, ठीक है।
ये पैसे कभी कभार कम या ज़्यादा भी आ जाते हैं, क्योंकि आपकी राशन मनी आपके नंबर ऑफ़ डेज़ के ऊपर डिपेंड करती है, क्योंकि ये फिक्स होती है पर डे के हिसाब से। दूसरा आपका जो डिडक्शन है वो कभी कभार कम या ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि कई बार जैसे एजुकेशन के लिए साल में एक बार हज़ार पंद्रह सौ रुपये यहाँ पर डिडक्शन होता है, तो वो घट के आते हैं। कई बार आपका जैसे जनवरी, दिसंबर, जनवरी, फरवरी के महीने में आपका इनकम टैक्स भी कट के आता है। इस प्रकार से ये Salary है आपकी लगभग सात या आठ साल पहले जो भर्ती हुए थे उस एम्प्लॉय की Salary है ये, जो कि हेड कांस्टेबल रैंक के ऊपर भर्ती हुआ था। ठीक है, तो आप अनुमान लगा सकते हैं अगर इसी रैंक, अगर कांस्टेबल रैंक की बात करें जो कि सात आठ साल पहले भर्ती हुआ हो, तो उसके पाँच या सात हज़ार रुपये इससे कम लगा सकते हैं, यानी चालीस बयालीस हज़ार के आसपास उसकी Salary रही होगी आज के दिन। और अगर कोई नया भर्ती होता है कांस्टेबल रैंक से तो उसकी अट्ठाईस से तीस हज़ार रुपये तक Salary स्टार्ट हो जाती है। तो इस प्रकार से काफ़ी अच्छी Salary मिलती है, काफ़ी अच्छे अलाउंसेज मिलते हैं। तो आप भी तैयारी कीजिए delhi police की। delhi police में अगर आपका भर्ती होने का सपना है, ड्यूटी करने का सपना है delhi police के साथ, और उस सपने को साकार कीजिए, अपनी समाज में आपकी इज्जत काफ़ी बढ़ जाएगी। और इसी के साथ आज का ये वीडियो समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।